इस लेक्चर में हम Quantum computing के बारे में पढ़ेंगे। Quantum computing क्या होता है, Quantum computer क्या होता है, Quantum technology क्या होता है, Quantum supremacy क्या होता है, इन सब के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। ये टॉपिक साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आता है और U P S C science and technology से हर साल दस से पंद्रह क्वेश्चन पूछने लगी है। फाइव टू टेन क्वेश्चन तो कंपलसरी होते ही होते हैं, हर साल आप क्वेश्चन पेपर उठा कर देख सकते हो। तो ये इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारे लिए पढ़ना, क्योंकि नई टेक्नोलॉजी है और अभी डेवलप हो रही है ये। तो इसकी एप्लीकेशन क्या है, क्या यूज है, तो वो हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो भी पढ़ेंगे और कैसे काम करता है सारा डिटेल में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर। सबसे पहले Quantum computing से पहले जानते हैं कंप्यूटिंग क्या होता है, कंप्यूटिंग का क्या मतलब है। कंप्यूटिंग क्या है, is an activity that uses computer to manage, process, communicate information. मतलब कंप्यूटिंग क्या है, एक ऐसी एक्टिविटी है जो क्या करता है, इंफॉर्मेशन को मैनेज करती है, प्रोसेस करती है, कम्युनिकेट करती है। जैसे सिंपल भाषा में समझेंगे हम कि जैसे आपका कैलकुलेटर होता है, कैलकुलेटर क्या करता है, कैलकुलेट करता है। कुछ भी आप दो प्लस दो कर दिया आपने तो कैलकुलेट करता है। तो कंप्यूटिंग भी क्या होती है, कंप्यूटर क्या प्रोसेस, कोई भी इंफॉर्मेशन है उसको प्रोसेस करती है। जैसे मान लो बहुत लार्ज स्केल पे इंफॉर्मेशन है जो ना आपका कैलकुलेटर कर सकता है, ना आपका क्या कर सकता है, आप ह्यूमन कर सकता है कोई भी। तो इसका क्या है, ये कंप्यूटिंग का प्रोसेस क्या है, इंफॉर्मेशन को मैनेज करना, जैसे कैलकुलेशन करना, कंप्यूटिंग करना, मतलब एक तरह से काउंटिंग करना, गणना करना। तो ये काम होता है कंप्यूटिंग का। और इसमें दोनों इंक्लूड होते हैं, सॉफ्टवेयर भी और हार्डवेयर भी। हार्डवेयर आप जानते हो, जैसे आपका मोबाइल है, मोबाइल की डिस्प्ले हार्डवेयर हो गया, आपका बैटरी है मोबाइल की हार्डवेयर होता है। सॉफ्टवेयर हो क्या हो गया, सॉफ्टवेयर हो गया आपका, जैसे आपका एप्लीकेशन है, फ़ोन में एप्लीकेशन है या कंप्यूटर में कोई सॉफ्टवेयर होते हैं। जैसे आपकी फ़ोन में एप्लीकेशन है यूट्यूब की, ये क्या सॉफ्टवेयर हो गया। व्हाट्सएप की एप्लीकेशन है, सॉफ्टवेयर हो गया। तो ये सॉफ्टवेयर होगा। तो क्वांटम जो ये कंप्यूटिंग है दोनों को यूज करता है, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर दोनों को इंक्लूड करता है, सम्मिलित करता है। अब जानते हैं Quantum computing क्या होता है। Quantum computing भी सेम प्रोसेस होता है जो क्या करता है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी एक ऐसी कंप्यूटर टेक्नोलॉजी है जो क्वांटम थ्योरी के प्रिंसिपल पे काम करती है। अब ये क्वांटम थ्योरी क्या है, क्वांटम थ्योरी है जी, ये जो क्वांटम लेवल पे काम करती है क्वांटम थ्योरी, जो क्या करता है, मैटर और एनर्जी के बिहेवियर और नेचर को डिस्क्राइब करती है। मैटर और एनर्जी क्या है, जैसे मैटर क्या होता है, मैटर जानते हैं सबसे पहले हम। मैटर होता है जी, मान लो कोई भी ऐसी चीज़ जिसे आप टच करके देख सकते हो और जिसके पास मास हो, anything which have mass and can be touched और can be sense through your touch, मतलब टच करके आप देख सकते हो। जैसे मान लो पेन, पेन क्या मैटर है, यस मैटर है, आप टच करके देख सकते हो। कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें मास हो, इसमें मास है, भार है इसका कोई, हाँ बिल्कुल है। चेयर जिस पे आप बैठे होंगे, चेयर या फिर आपका बेड, सब मैटर है जिसमें बाहर है और जिसके पास, जिसे हम टच करके देख सकते हैं, तो वो मैटर है। एनर्जी, आप ऊर्जा जानते ही हो, तो ये क्वांटम लेवल पे काम करती है Quantum technology. जो Quantum computing होती है ये भी इंफॉर्मेशन क्या है, प्रोसेस करती है। कैसे काम करती है पूरा जानेंगे डिटेल में। अभी ये क्या है, किस लेवल पे काम करती है, क्वांटम लेवल पे काम करती है, यानी कि एटॉमिक और सब एटॉमिक लेवल पे। एटॉमिक सब एटॉमिक क्या है, जैसे मान लो कोई भी चीज़ है, मान लो कोई भी दुनिया में कोई भी चीज़ है, वुड है या आपके स्टील है या कोई और भी चीज़ है, वो सब एटम से बने होते हैं ना, सब में एटम होता है। एटम क्या होता है, अणु बोलते हैं जी, अणु इसे हिंदी में। ये क्या होता है, स्मॉलेस्ट पार्टिकल, एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है which can not be further divided, मतलब छोटे से छोटा कण जिसे टुकड़े ना किए जा सकें जिसके। जैसे मान लो आप स्टील ले लो, आयरन ले लो, लोहा ले लो, इसके ये लोहा है, इसे बहुत इसे काटते चले जाओ, तोड़ते चले जाओ, तोड़ देंगे इसका छोटा पीस बचेगा। ये मान लो ये इतना बड़ा लोहा था आपका, ये मान लो ये आयरन रॉड है, ये तोड़ दिया आपने, इतनी बची, इसके भी और टुकड़े कर दिए, इतनी सी बची, फिर पॉइंट सा बच गया, मतलब इसके आगे ये फर्दर डिवाइड नहीं हो सकता। ये हो गया जी एटम। और एटम के अंदर क्या होते हैं आपको पता ही होगा, एटम है ये, इसके अंदर न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस मतलब नाभिक, इसके अंदर होता है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है न्यूक्लियस में, और इसके बाहर इलेक्ट्रॉन घूमता होता है एटम के बाहर। तो ये प्रोटॉन पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन पे न्यूट्रल कोई चार्ज नहीं होता, और इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है। तो ऐसे इसे डिनोट करते हैं हम, प्रदर्शित करते हैं। तो ये क्या है, ये इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ये सब एटॉमिक हो गए, सम सम सब एटॉमिक लेवल पे, यानी कि सब एटम हो गए ये, क्योंकि एटम के ही पार्ट है ना, एटम के अंदर है। इन्हें एलिमेंट्री पार्टिकल भी बोल सकते हैं, एलिमेंट्री पार्टिकल्स, कोई भी पदार्थ एलिमेंट्री। तो ये क्या है, जो इन्फॉर्मेशन जाती है Quantum technology से, Quantum computing से, इलेक्ट्रॉन लेके जा सकता है इंफॉर्मेशन, और एलिमेंट्री पार्टिकल पे भी जा सकती है, जैसे आपके फोटोन हो गया, न्यूक्लियस हो गया, सारे डिटेल में जानेंगे। अब ये जानते हैं, आपने जान लिया कि ये Quantum computing होता क्या है, कि Quantum technology पे, क्वांटम थ्योरी पे काम करता है, क्वांटम लेवल पे काम करता है, किसी भी मैटर और एनर्जी के बिहेवियर को डिफाइन करने के लिए। मान लो आपको कैलकुलेशन करनी हो बहुत मात्रा में, ये ऐसी कैलकुलेशन करता है जो ह्यूमन नहीं कर सकता पूरी लाइफ टाइम में, कंप्यूटर नहीं कर सकते, क्लासिकल कंप्यूटर, कन्वेंशनल कंप्यूटर जो आपके घरों में कंप्यूटर होते हैं, तो उस पर काम करता है। अब इसे जानते हैं कैसे डिटेल में काम कैसे करता है। Quantum computing works, how do the quantum computing works. देखो ये सिंपल जो होते हैं ना कंप्यूटर, क्लासिकल कंप्यूटर या कन्वेंशनल कंप्यूटर जो आपके घरों में होते हैं कंप्यूटर, लैपटॉप वगैरह, वो क्या है, बाइनरी सिस्टम पे काम करता है कंप्यूटर, बाइनरी सिस्टम पे। बाइनरी सिस्टम क्या होता है, जैसे मान लो अभी आप क्या लिखते हो अपनी कॉपी में, जीरो से नाइन तक वर्ड यूज करते हो ना, ये अंक zero one two three four five six seven nine. जैसे मान लो आपको दो प्लस दो करना हो तो टू प्लस टू फोर लिखेंगे ऐसे। लेकिन ये क्या है, कंप्यूटर बाइनरी सिस्टम पे काम करते हैं। बाइनरी में क्या होता है, सिर्फ जीरो और वन यूज होता है, या तो जीरो या वन। तो जो क्लासिकल कंप्यूटर होते हैं, जैसे मान लो आपके बाइनरी सिस्टम में थर्टीन को लिखना हो तो कुछ ऐसे लिखा जाएगा one one zero वन, तो ऐसे कुछ लिखा जाएगा वन वन जीरो वन, तो ये थर्टीन हो गया। तो ये बाइनरी सिस्टम में जो भी इंफॉर्मेशन रहेगी, कैलकुलेशन रहेगी, उसे बाइनरी सिस्टम में कैलकुलेट करेगा, मतलब कन्वर्ट कर देगा और फिर भेजेगा। मान लो जैसे आप फ़ोन में गाना चलाते हो, आपका फ़ोन है, फ़ोन में गाना चलाते हो, तो जो भी मान लो आपका डेटा है, म्यूजिक का डेटा है, डेटा तो जानते हो ना आप, डेटा कोई भी हो सकता है, आपका फ़ोटो डेटा है। जैसे आप मान लो एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में डेटा भेजते हो, फो, फ़ोटो भेजते हो तो फ़ोटो डेटा है, इमेज भेजते हो कोई भी, या फिर पी डी एफ फाइल भेजते हो या कोई और डॉक्यूमेंट भेजते हो, ये सब डेटा है। तो जैसे मान लो आपने फ़ोन में गाना चलाया, तो गाना चलाएगा तो कोई भी गाना चलेगा जैसे भी, तो आप चलाओगे तो क्या होगा, ये क्या है, गाने की जो इन्फॉर्मेशन रहेगी, जो सॉन्ग होगा, उसको क्या है बाइनरी सिस्टम में कन्वर्ट कर देगा। One zero one zero one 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 zero ऐसे one one zero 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 one zero ऐसे इसे कन्वर्ट कर देगा बाइनरी सिस्टम में, और आपके लाउड स्पीकर जो लगा है, जहाँ स्पीकर लगा है उस पर भेज देगा इन्फॉर्मेशन, और वो आपको सॉन्ग की फॉर्म में सुनाई देगा। तो ये ऐसे बाइनरी सिस्टम पे काम करता है। इसमें ये देखो, जो क्लासिकल कंप्यूटर होता है या तो जीरो यूज करता है या वन, और जो Quantum computer होता है वो जीरो और वन एक साथ यूज कर लेते हैं, जीरो और वन को एक साथ यूज़ कर लेता है ये Quantum computer, सेम टाइम पे सेम टाइम पे यूज कर लेता है। इसी को क्यूबिट भी बोलते हैं, क्यूबिट। तो ये क्यूबिट पे काम करता है, क्वांटम बिट भी बोलते हैं। अब बिट समझ गया, बाइनरी सिस्टम जैसे क्लासिकल बिट होता है या तो जीरो लेगा या वन लेगा एक टाइम में, लेकिन ये दोनों टाइम में जीरो और वन पे काम करता है। कैसे काम करता है पूरी डिटेल में जानेंगे। इसके लिए देखो क्लासिकल कंप्यूटर क्या है, performs operation using classical bit. Classical bit क्या है, या, या तो जीरो पे काम करेगा या वन पे, either zero either one classical computer. लेकिन जो Quantum computer है वो क्वांटम बिट्स यूज करता है। क्वांटम बिट्स शॉर्टकट में बोलते हैं क्यूबिट्स। ये मतलब which can be both zero और one at the same time, मतलब सेम टाइम पे जीरो भी और वन भी। कैसे, आप इसमें देखो ये ये फिगर, ये वन, ये जीरो, ये बिट का सिस्टम अलग, और ये क्यूबिट है, ये वन और जीरो एक साथ लेके जा रहा है। और आपका जो डेटा कन्वर्ट होता है ना, ऐसे कुछ होता है one zero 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 one, ये दिखाई दे रहा है आपको, ये डेटा कन्वर्ट होता है तो भेजता है ये। जैसे मान लो आप ये कोई कॉइन मान लो सिक्का, ये दो कॉइन है, अगर क्लासिकल कंप्यूटर होगा, कन्वेंशनल कंप्यूटर होगा, या तो जीरो इन्फॉर्मेशन लेके जाएगा या वन लेके जाएगा। लेकिन जो Quantum computer होगा वो क्या होगा, ये एक साथ मान लो आपका कॉइन ये हवा में है, हवा में, अब आपको पता नहीं है इस पर जीरो या वन है, जीरो भी और वन भी है दोनों साइड। जैसे मान लो आपका कॉइन हेड टेल का, इधर हेड है और इधर टेल है, तो आपका अगर हवा में कॉइन उछाला आपने तो ये पता नहीं लगा सकते ना, जीरो और वन दोनों इन्फॉर्मेशन लेके जा रहा है। अब जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए, जहाँ पे इन्फॉर्मेशन भेजिए, जिस जो भी इन्फॉर्मेशन आप सर्च करोगे वो दे देगा। और Quantum computer होता है, जैसे Quantum computer क्या है, ये बहुत सारी इन्फॉर्मेशन सेव करके रख लेता है, करोड़ों इन्फॉर्मेशन, और जब भी आप सर्च करोगे तो विद इन the second से भी कम टाइम में आपको सर्च करके दे देगा।
तो ये ऐसे काम करता है ये क्यूबिट पे Quantum computer. तो इसके बारे में थोड़ा और डिटेल से पढ़ते हैं। ये एलिमेंट्री पार्टिकल्स होते हैं, जैसे फोटोन हो गया, न्यूक्लियस हो गया, इलेक्ट्रॉन हो गया, तो इनको भी क्यूबिट की तरह यूज कर सकते हैं हम। फोटोन, जैसे फोटोन क्या होता है, फोटोन जैसे आपके लाइट आती है ना, सूरज से लाइट आती है, आपके बल्ब से लाइट, वो फोटोन की फॉर्म में आती है। मतलब ये पैकेट ऑफ इंफॉर्मेशन होता है। मान लो, जैसे मान लो लाइट ये आ रही है, एक पैकेट की फॉर्म में रहेगा ये पैकेट, ये फोटोन है जी, ये लाइट लेके जा रहा है। और इलेक्ट्रॉन आप जानते हो, इलेक्ट्रॉन, न्यूक्लियस आप जानते हो, तो इसको क्यूबिट की तरह यूज कर सकते हैं क्योंकि वो जीरो और वन की फॉर्म में same at the same time same time में इंफॉर्मेशन लेके जा सकता है। और क्या जी इसमें, ये जो Quantum computer है ये दो प्रिंसिपल पे काम करता है जो क्वांटम फिजिक्स के होते हैं, एक तो सुपर इम्पोजिशन और इंटेंगलमेंट। तो अब सुपर इम्पोजिशन क्या होता है? सुपर इम्पोजिशन होता है जी, इसका मतलब है क्यूबिट को सेम टाइम पे वन और जीरो की फॉर्म में ले जाना, मतलब एक दूसरे के ऊपर इम्पोज रहते हैं, सुपर इम्पोज का मतलब। ये देखो आप, ये लेके जा रहा है कोई भी क्यूबिट लेके जा रहा है वन और zero at the same time, दिखाई दे रहा है, कभी जीरो कभी वन कभी जीरो कभी वन, तो ये इन्फॉर्मेशन लेके जा रहा है क्यूबिट की फॉर्म में, तो इसी को बोलते हैं सुपर इम्पोजिशन, एक के ऊपर एक सुपर इम्पोजिशन। और फिर एक होता है इंटेंगलमेंट। इंटेंगलमेंट का मतलब है जी क्यूबिट क्या है जो सुपर इम्पोजिशन की फॉर्म में डेटा लेके जा रहा है। मान लो दो क्यूबिट हैं, दो क्यूबिट हैं, वो क्या है डेटा लेके जा रहे हैं वन और जीरो फॉर्म में सेम टाइम में, लेकिन इंटेंगलमेंट क्या करता है, इन्हें इनेबल करता है दो क्यूबिट को एक साथ इंटरेक्ट करने में, एक साथ दूसरे के साथ अटैच होने में। तो अटैच रहते हैं, मतलब कि ये परफॉर्म करते हैं कोई भी कैलकुलेशन, एक दूसरे से अटैच हो जाते हैं, एक दूसरे की इंफॉर्मेशन से अटैच कर लेते हैं। ये कैसे, देखो ये देखो दो क्यूबिट हैं और एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो इससे क्या है जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए फास्टर तरीके से इंफॉर्मेशन दे देता है ये। तो ये क्या है, कन्वेंशनल और सुपर कंप्यूटर जो होते हैं, सुपर कंप्यूटर से भी, सुपर कंप्यूटर क्या है, जो कन्वेंशनल कंप्यूटर होते हैं, आपके घरों में कंप्यूटर होते हैं, क्लासिकल कंप्यूटर, उनसे क्या है सुपर कंप्यूटर बहुत ही फास्टेस्ट कंप्यूटर होते हैं। और जो Quantum computer हैं ये ये सुपर कंप्यूटर से भी बहुत फास्टेस्ट काम करते हैं। अब इसमें और क्या है वो देखते हैं। अब जो ये Quantum computing है, ये Quantum computing का आइडिया जनरेट कहाँ से होता है, जो क्वांटम कंप्यूटर का सबसे पहले आइडिया कहाँ से आता है, ये जी एक प्रोफेसर थे पॉल बेनियोफ, ये यू एस की एक लैब है आर्गोन नेशनल लैब अमेरिका की, नाइनटीन एटी वन में ये काम कर रहे थे लैब में, तो इनके दिमाग में आया Quantum computing का आइडिया लैब में काम करते हुए। पॉल बेनियोफ, आइडिया सबसे पहले कहाँ से आया, पॉल बेनियोफ नाम के आदमी थे यू एस के, अमेरिका के, तो उन्होंने ये आइडिया दिया। लेकिन इसे सबसे ज़्यादा इम्पेटस किसने दी, मतलब कि सबसे ज़्यादा प्रमोट किसने किया इस आइडिया को, Quantum computing के आइडिया को, उनका नाम था जी डेविड ड्वेट्स। ये डेविड ड्वेट्स हैं, ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में काम करते थे। इन्होंने आइडिया दिया जो नाइनटीन एटी फोर में क्या है, इन्होंने एक कंप्यूटर डिज़ाइन किया जो क्वांटम रूल्स पे काम करता था, Quantum computing पे काम करता था। तो प्रमोशन किसने किया? डेविड ड्वेट्स ने। और आइडिया किसने दिया? पॉल बेनी, ये पॉल बेनियोफ ने, पॉल बेनियोफ ने, ये यू एस ए के थे और ये ब्रिटेन की जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है ब्रिटेन में, उसके उसमें काम करते थे ये। तो इन्होंने दिया सबसे पहले। तो इसलिए अभी तक जो फर्स्ट फेज है Quantum computing का, उसने क्या क्या बना के दिया है हमें? उसने लेज़र और सेमीकंडक्टर ट्रांजिस्टर बना के दिए हैं, इन्वेंशन हुई है Quantum computing के बेस्ड पे। लेज़र आप जानते ही हो किस लिए काम होता है, सेमीकंडक्टर वगैरह जो ट्रांजिस्टर है आपके रेडियो में, फ़ोन में, टीवी टीवी में, कंप्यूटर में, सब में यूज़ होते हैं। अभी क्या है, इसमें जो एडवांस स्टेज है वो करना बाकी है, और इसलिए जो सेकंड रेवोल्यूशन चल रही है Quantum computing की, वो क्या है, उस पर अभी काम चल रहा है, जो क्या है आगे एडवांस रिसर्च करना चाह रहे हैं। तो अब Quantum supremacy क्या होता है ये देखते हैं। Quantum supremacy क्या है, ये टर्म है सबसे पहले जॉन प्रेस्किल नाम के एक प्रोफेसर थे जो कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में काम करते थे। ये भी कहाँ पे, California Institute of Technology America में, यू एस ए में। तो ये उन्होंने दो हज़ार ग्यारह में Quantum supremacy का सबसे पहले फ्रेज दी। सबसे पहले कॉइंट करने का मतलब है was coined in the year two thousand eleven by John Preskill. मतलब दो हज़ार ग्यारह में जॉन प्रेस्किल ने सबसे पहले ये टर्म दी Quantum supremacy की। और Quantum supremacy का मतलब क्या होता है, ये ऐसा प्रोसेस है, प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोसेस, मतलब किसी भी परेशानी को, प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है कैलकुलेशन को Quantum computer के द्वारा, जो क्या है, जो क्लासिकल कंप्यूटर अपनी पूरी लाइफ में सॉल्व नहीं कर सकते। That can not be solve by a classical computer in its normal life. मान लो कोई भी कैलकुलेशन है आपकी, जैसे मान लो two plus two plus two, ये इनफाइनाइट रूप से ले लें, बहुत ही ज़्यादा ऐसी कैलकुलेशन जिसे जो आपके घरों में कंप्यूटर होते हैं, क्लासिकल कंप्यूटर, कन्वेंशनल कंप्यूटर, पूरी नो, अपनी नॉर्मल जो लाइफ है उसमें कैलकुलेट नहीं कैलकुलेट नहीं कर सकते, उसे क्या है Quantum supremacy से सॉल्व किया जा सकता है Quantum computer से। तो ये Quantum computer सॉल्व कर सकता है, तो इसकी इसी को बोला है Quantum supremacy. अब ये जो Quantum supremacy का है, आगे स्प्रेड हुआ, कैसे कैसे स्प्रेड हुआ? जो गूगल कंपनी है, गूगल ने Quantum computer बनाया, तो इसने Quantum supremacy को अचीव किया। कैसे? इसने बोला कि हमारा जो Quantum computer है वो क्या है, तीन मिनट बीस सेकंड में ऐसी कैलकुलेशन कर देगा जो classical computer ten thousand years में भी नहीं कर सकता। क्लासिकल कंप्यूटर समिट नाम का एक क्लासिकल कंप्यूटर है जी, जो मोस्ट एडवांस कंप्यूटर है, क्लासिकल कंप्यूटर है, वो समिट नाम का, इसका समिट क्लासिकल कंप्यूटर का नाम है। ये ये दस हज़ार सालों में भी जिस कैलकुलेशन को सॉल्व नहीं कर सकता, वो Quantum computer तीन मिनट बीस सेकंड में कर देगा। थ्री मिनट ट्वेंटी सेकंड में कैन मतलब सॉल्व किया जा सकता है Quantum computer से। अब Quantum computing की ज़रूरत क्या पड़ी जी, why quantum computing is needed, इसकी ज़रूरत क्या है? Quantum computer की कंप्यूटर की ज़रूरत इसलिए है जी क्योंकि ये बहुत, एक तो बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी है, दूसरा क्या है, ये जी फास्टर बहुत है, मतलब अभी देखा ना हमने, ये ऐसी कैलकुलेशन को सॉल्व कर सकता है जो दस हज़ार सालों में भी क्लासिकल कंप्यूटर सॉल्व नहीं कर सकता। तो ये क्या है, टास्क को फास्टर तरीके से कर सकता है। सेकंड एडवांटेज क्या है इसका, एक्यूरेट है, मतलब बिल्कुल एक्यूरेसी से ये डेटा सॉल्व करता है। तो इसलिए क्या है, ये सूटेबल है फॉर नेशनल सिक्योरिटी और बिग डेटा हैंडलिंग के लिए। नेक्स्ट क्या है, एनर्जी एफिशिएंट भी है जी, ये कम एनर्जी यूज करता है, इस वेस्ट लेस एनर्जी, कम एनर्जी खर्च करता है, तो इसलिए एनर्जी एफिशिएंट भी है। अब देखते हैं इसके एप्लीकेशन क्या है, मतलब कि यूज क्या है, कहाँ पे Quantum technology का यूज हो सकता है, प्रयोग हो सकता है Quantum technology का जी। सबसे पहले तो सिक्योर कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन को सिक्योर करने के लिए, रक्षा करने के लिए, कैसे सुरक्षा करने के लिए कि चाइना ने अभी इसका एग्जाम्पल दिया है। चाइना ने अपना Quantum computer बनाया और क्वांटम कम्युनिकेशन की वजह से जो टेरेस्ट्रियल और सैटेलाइट के बीच में क्या है, जैसे ये सैटेलाइट है जी, ये सैटेलाइट है स्पेस में और नीचे अर्थ स्टेशन बने हुए हैं, ये अर्थ स्टेशन अर्थ पे, ये क्या है, यहाँ से डेटा आ रहा है। तो नॉर्मली क्या है, जो कंप्यूटरों से डेटा होता है, मतलब प्रोसेस होता है, तो ये डेटा आ रहा है, तो इसे हैकर क्या है, हैक कर सकते हैं। हैक का मतलब है जी डेटा चोरी करना एक तरह से, तो चोरी कर सकते हैं। लेकिन अगर जो Quantum technology पे जो डेटा आएगा, इन्फॉर्मेशन कोई भी जाएगी, मान लो ये डेटा आ रहा है Quantum technology पे बेस्ड, क्यूबिट की फॉर्म में आ रहा है, ये क्यूबिट की फॉर्म में वन और zero at the same time use हो रहे हैं, तो क्या है, इसे मान लो कोई हैकर हैक करने की कोशिश करेगा ना, तो ये डेटा क्या है, डेटा ठीक है हैक करेगा, ये डेटा दूसरी फॉर्म में चला जाएगा, मतलब इसे पता ही नहीं लगा सकता कि डेटा में है क्या, तो डेटा एक तरह से डैमेज हो जाएगा। तो इसलिए कोई हैकर भी क्या है, हैक नहीं कर सकता इस टेक्नोलॉजी से। तो सिक्योर कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश हो सकता है इससे, तो ये चाइना करके दिखा चुका है। तो इसलिए क्या है, ये सैटेलाइट के लिए सिग्निफिकेंट है, मिलिट्री के लिए, साइबर सिक्योरिटी के लिए, और क्या है, अनहैकेबल अनहैकेबल सैटेलाइट कम्युनिकेशन के लिए, फास्ट कंप्यूटिंग के लिए, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्या है, रिसर्च के लिए ये क्या एडवांटेज हो सकते हैं इसके, रिसर्च खोज करने के लिए, कैसे ग्रेविटी और ब्लैक होल की खोज करने में ये क्या है, ज़्यादा हमें हेल्प कर सकता है। दूसरा क्या है, इंडिया के एक प्रोजेक्ट है जी, जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट, जिसमें क्या है, इसमें ट्वेंटी इंस्टीट्यूशन साथ दे रहे हैं, कोलैबोरेट कर रहे हैं एक साथ, बीस संस्थाएं। जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट में क्या है कि जो भी मान लो पीपल्स हैं उनका ना जीन की इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे, उसको प्रोसेस करेंगे, और उसमें क्या है, मान लो कोई नई बीमारी आती है तो उससे पता लगाया जा सकता है कि ये कौन से जीन के में को ज़्यादा इफेक्ट कर रही है, कौन से लोगों को ज़्यादा इफेक्ट कर सकती है, और उसके हिसाब से दवाई या मेडिसिन बनाई जा सकती हैं। तो ये क्या है, इसमें भी हेल्प करेगा जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट में भी।
और क्या फ़ायदे हैं जी इसके? डिजास्टर मैनेजमेंट में ये एडवांटेज हो सकते हैं। कैसे? सुनामी, ड्रॉट, सूखा, अर्थक्वेक, भूकंप, फ्लड, बाढ़ को क्या है प्रिडिक्ट किया जा सकता है आसानी से Quantum technology से। मोर प्रिडिक्टेबल हो जाएंगी ये, मतलब कि इनकी भविष्यवाणी की जा सकती है, कब सुनामी आ सकती है, कब ड्रॉट हो सकता है, कब अर्थक्वेक, भूकंप, बाढ़ कब आ सकती है, तो इन्हें प्रिडिक्ट करने में आसानी हो जाएगी Quantum technology से, क्योंकि इनका डेटा आसानी से कलेक्ट किया जा सकता है, प्रोसेस किया जा सकता है Quantum technology से। और क्या है, एग्रीकल्चर, फूड में, टेक फूड टेक्नोलॉजी में, और जो जो वेस्टेज होती है ना फार्म लैंड में, उसको लिमिट किया जा सकता है। और क्लाइमेट चेंज की वजह से जो भी प्रॉब्लम हो रही है बेटर वे में अंडरस्टैंड किया जा सकता है, उन्हें Quantum technology से समझा जा सकता है अच्छे तरीके से। नेक्स्ट एडवांटेज है फार्मास्यूटिकल में। तो ये फार्मास्यूटिकल में कैसे यूज़ हो सकता है? मान लो हेल्थ केयर इंडस्ट्रीज़ में क्या है, दवाई या मेडिसिन बनाने में यूज़ हो सकता है कि जो मान लो दस साल तक भी जिन्हें बनाने में टाइम लग जाता है ना किसी दवाई को, साइंटिस्ट जो वैज्ञानिक मेडिसिन बनाते हैं, तो ये बहुत कम समय में Quantum technology से, Quantum computing से बनाई जा सकेंगी। दूसरा क्या है, जो प्रोटीन का बिहेवियर होता है उसे ट्रैक करने में आसानी होगी कि कौन सा प्रोटीन कैसे बिहेव कर रहा है और कौन से प्रोटीन है जो इफेक्ट कर रहा है जिसकी वजह से बीमारी हो रही है। तो ये क्या Quantum computer क्या है, इससे बहुत ही ईजियर और फास्टर हो जाएगा ये प्रोसेस करना, किसी भी प्रोटीन का बिहेवियर का पता लगाना। दूसरा क्या है, ये जो कोई भी क्रॉनिक डिसीज़ होती हैं जैसे कि cancer, Alzheimer's disease, heart ailments, heart कोई हार्ट की बीमारी, दिल की बीमारी, तो इनको टैकल करने में आसानी हो जाएगी Quantum technology से, पॉसिबल हो सकेगा। नेक्स्ट इसका क्या है, augmenting industrial revolution four point zero, जो फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन है उसको क्या है ये बढ़ावा दे सकता है। उसमें फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन क्या है, फोर्थ जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन है वो किससे रिलेटेड है, वो जी technology, high high technology, modern technology, जैसे इंटरनेट ऑफ थिंग्स से, मशीन लर्निंग से, रोबोटिक्स से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, तो इनको प्रमोट कर सकता है। अभी इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या होता है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स होता है जी, इसके बारे में एक बार UPSC क्वेश्चन भी पूछ चुकी है। ये क्या होता है, ये जी मान लो जैसे आप घर से निकल गए ऑफिस के लिए और आप भूल गए कि यार मैं तो फ़ैन ऑफ करना भूल गया, मेरा फ़ैन चल रहा है ऑफ मेरे रूम में, तो आप क्या है ऑफिस में बैठे बैठे इंटरनेट के थ्रू अपना फ़ैन ऑफ कर देंगे। मान लो आप एसी चला भूल गए, एसी चल रहा है तो कर देंगे, बंद कर देंगे। मान लो आप जैसे आप मान लो दरवाज़ा लॉक करना भूल गए, वो कर देंगे। आप मान लो आप ऑफिस से उतर के, गाड़ी से उतर के ऑफिस में चले गए, गाड़ी आपकी ऑन है और लॉक नहीं की, तो आपको याद आया गाड़ी तो ऑन है, तो आप ऑफिस में बैठे बैठे इंटरनेट के थ्रू ही क्या है इस गाड़ी को अपनी को लॉक कर देंगे, कार को। तो ये है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, मतलब थिंग्स को इंटरनेट के द्वारा कंट्रोल किया जा सके, तभी नाम है इसका इंटरनेट ऑफ थिंग्स। किसी भी चीज़ को I O T, internet of things, किसी भी थिंग्स को इंटरनेट के जरिए कंट्रोल किया जा सके, वो ये इंटरनेट ऑफ थिंग्स। अब ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब है जी जब मशीन मशीन में इमोशंस आ जाएं ह्यूमंस की तरह, वो खुद सोच ले। मान लो कि अभी क्या है, आपको कोई काम करना है, आपका दिमाग सोचता है तभी आप वर्क करते हो, ये काम मशीन खुद सोच ले। मान लो यहाँ पे मशीन चल रही है कोई भी, और उसे आगे क्या काम करना है उसमें सोचने की सम, मतलब शक्ति हो, सोचने की पावर हो, तो ये ऐसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है। और जो मशीन लर्निंग है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे ही काम करता है। मशीन लर्निंग, जो मशीन लर्निंग है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे, कैसे? जैसे मान लो आप अपने कमरे में रूम में बैठे हो, आपको गर्मी लग रही है, तो क्या है, एसी लगा हुआ आपके रूम में, एसी ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा, उसे पता लग जाएगा हाँ इस साउंड जो आदमी बैठा है यहाँ पे इससे गर्मी लग रही है, इसे ठंडी हवा दो, समझे, ये पता लगा लेगा टेम्परेचर से, तो ये अपना ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। जब मान लो ज़्यादा ठंडा हो गया, आपको ठंड लगने लगी, आप काँप रहे हो, तो ये बंद हो जाएगा। तो ये मशीन लर्निंग, मतलब अपने ऑटोमेटिक काम करने लगे मशीन, मशीन लर्निंग। और रोबोटिक्स तो आप जानते हो, रोबोटिक्स, रोबोट्स मशीन के द्वारा मान लो कोई सर्जरी करना या कोई भी काम कराना इंडस्ट्री का, कुछ भी रोबोटिक्स से, तो इन फील्ड में क्या बढ़ावा मिल सकता है Quantum computer से, Quantum computing से, Quantum technology से। अब लेकिन इसके चैलेंज भी है, चुनौती भी है, मतलब परेशानी का क्या क्या है इसके सामने Quantum computing को डेवलप करने में। एक तो जी प्राइस, इसका मूल्य बहुत ज़्यादा है, प्राइस, ये मेन डिसएडवांटेज है इसका, मतलब Quantum computer का प्राइस बहुत ही ज़्यादा है, जो कि नॉर्मल जो स्मॉल बिजनेस है वो अफोर्ड ही नहीं कर सकते इसको। नेक्स्ट क्या जी, टेक्नोलॉजी अवेलेबिलिटी, इसकी टेक्नोलॉजी भी अभी अच्छे से अवेलेबल नहीं है Quantum computer की। तो इससे भी क्या है, जो इलेक्ट्रॉन वगैरह हैं जो डेटा लेके जाते हैं इससे, वो क्या डैमेज हो सकते हैं इन्वायरमेंट की वजह से, अगर इन्वायरमेंट इफेक्ट होगा तो वो डैमेज हो सकता है डेटा। एक वनरेबिलिटी भी है जी, वनरेबिलिटी मतलब क्या है इससे जी, जैसे मान लो Quantum computer के द्वारा कोई डेटा जा रहा है कि किसी भी, वो क्या है, को जैसे और कंप्यूटर होते हैं मान लो, और कन्वेंशनल कंप्यूटर है, तो ये इनका डेटा क्या है, हैक किया जा सकता है। लेकिन अगर Quantum computing आ गई ना, Quantum technology अच्छे से डेवलप हो गई, तो इनका जो कन्वेंशनल कंप्यूटर से डेटा जो जा रहा है ना, उसे आसानी से हैक किया जा सकता है, चोरी किया जा सकता है। तो Quantum technology का ये सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है, जो नॉर्मल डेटा है उसको Quantum computing से आसानी से कोड किया जा सकता है, हैक किया जा सकता है, चोरी किया जा सकता है, अगर गलत हाथों में चला गया तो। What will happen if it gets in the wrong hands, अगर गलत हाथों में Quantum computing चली गई। दूसरा क्या है, इसके लिए क्या है, tons of new quantum algorithm चाहिए जी, एल्गोरिथम चाहिए Quantum computer को परफॉर्म करने के लिए, कंप्यूटिंग को परफॉर्म करने के लिए। उसके बिना ये क्या है, क्वांटम एल्गोरिथम के बिना ये काम नहीं कर सकता।
नेक्स्ट क्या है जी, एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस का यहाँ क्या मतलब है जी, बहुत सी कंपनी ऐसी है जी, many company claim they have build quantum computer. बहुत सी कंपनियों ने क्लेम किया है हमने Quantum computer बना लिया, जैसे आई बी एम है, डी वेव है, ये कंपनी है जी, इन्होंने बना लिया कंप्यूटर, इन्होंने क्लेम किया है। और डी वेव कंपनी ने तो ये भी क्लेम मतलब क्लेम किया, दावा किया है, क्लेम का मतलब है दावा करना, क्लेम किया है कि उन्होंने सुडोकू और मैनी अदर पजल्स सॉल्व कर लिए Quantum computer से, जो क्या है क्लासिकल कंप्यूटर जिन्हें सॉल्व ही नहीं कर सकता। सुडोकू आप जानते हो ना, सुडोकू जैसे आपके न्यूज़पेपर में आता है डेली, आपने देखा होगा। तो पजल्स वगैरह जो होती हैं, जो क्लासिकल कंप्यूटर होते हैं ये सॉल्व ही नहीं कर सकते अपनी लाइफ टाइम में, वो Quantum computer से सॉल्व कर लिए हैं, हल कर लिया उनका। नेक्स्ट इसने चैलेंज किया जी अनस्टेबल। अनस्टेबल कैसे है जी, नॉइज से, टेम्परेचर चेंज से और इलेक्ट्रिकल फ्लक्चुएशन से, वाइब्रेशन से इसका डेटा जो है ना क्यूबिट ऑपरेशन में जो जा रहा है वो डिस्टर्ब हो सकता है, तो पूरा डेटा डैमेज हो सकता है, क्लोज हो सकता है। एक ये भी है जी। नेक्स्ट चैलेंज है इसका कूलिंग का, क्योंकि जो इसका जो क्यूबिट में डेटा जाता है ना उसको वेरी कोल्ड टेम्परेचर चाहिए, मतलब लगभग minus two seventy three degree Celsius में इसको क्या स्टेबलाइज किया जा सकता है। तो इतना टेम्परेचर अचीव करना एक अपने आप में चैलेंज है जी, चुनौती का काम है। नेक्स्ट अब क्या है जी इसके बारे में, अब इंडिया के लिए क्या चैलेंज है जी, मेनली इंडिया के लिए चैलेंज एक तो हमने वही पढ़ा जी कि प्राइस, वो तो है ही, प्राइस बहुत ज़्यादा है। दूसरा इसका चैलेंज हो जाएगा जी lack of talent in the quantum computing industry, मतलब कि टैलेंट की कमी है जी Quantum computing computing इंडस्ट्री के लिए। दूसरा क्या है, lack of resources, quantum computing के लिए संसाधन की रिसोर्सेज की कमी है कि जैसे मान लो जो क्या है अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए इनेबल किया जा सके कॉलेज वगैरह में, तो इतने रिसोर्सेज नहीं है हमारे पास। नेक्स्ट चैलेंज क्या है, नेक्स्ट है जी हमारे इंडिया में कुछ ही, there are only a few institutes in India techno techni teaching quantum technology, मतलब हमारे इंडिया में कुछ ही इंस्टीट्यूट संस्थाएं ऐसी हैं जो Quantum technology के बारे में पढ़ाती हैं। नेक्स्ट चैलेंज क्या है, हमारी कंट्री में रिसर्च एंड डेवलपमेंट में वैसे ही पीछे है, बिहाइंड है, लैग बिहाइंड अदर कंट्रीज, दूसरी कंट्रियों से, तो ये भी एक चैलेंज है जी। नेक्स्ट चैलेंज क्या है जी, नेक्स्ट चैलेंज ये है जी हमारी कंट्रीज़ में Quantum computing से रिलेटेड जर्नल्स जो होते हैं वो भी बहुत कम पब्लिश होते हैं। और क्या जी चैलेंज, नेक्स्ट चैलेंज है जी there are fears that quantum computers will decipher the encryption that currently secure blockchain and crypto currencies. जो भी अभी टेक्नोलॉजी यूज़ होती है ना ब्लॉकचेन में और क्रिप्टो करेंसी में सिक्योर करने के लिए, तो Quantum computer क्या है उसको भी हैक कर सकते हैं। डेसीफर का मतलब है ये अर्थ निकालना, एक तरह से उन्हें भी पता लगा सकते हैं, डिकोड कर सकते हैं, तो ये भी एक चैलेंज है जी। अब इंटरनेशनल लेवल पर डेवलपमेंट क्या हुआ जी इसका, Quantum technology का इंटरनेशनल लेवल पर हुआ जी, यू एस ए ने भी इस Quantum technology को डेवलपमेंट करने के लिए स्टेप लिए हैं अमेरिका ने। दूसरा चाइना ने क्या है, एक क्वेस नाम का, ये जो वर्ल्ड का फर्स्ट क्वांटम सैटेलाइट है जो Quantum technology पे बेस्ड है, तो इंडिया ये चाइना पहले ही लॉन्च कर चुका है क्वेस नाम का सैटेलाइट, ये न्यूज़ में भी रहा था दो तीन साल पहले जी। और क्या चाहिए, और क्या है जी इंटरनेशनल लेवल पे, सिंगापुर ने भी, नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर, वहाँ के रिसर्चर ने भी, खोजकर्ताओं ने भी नैनो सैटेलाइट बनाया है एक, जो क्वांटम कम्युनिकेशन पे बेस्ड है। और यू के भी क्या है इसके लिए प्रमोट कर रहा है, quant new quantum hub network बनाया है, जिससे Quantum technology पे वो क्या है इन्वेंशन करेगा, खोज करेगा, रिसर्च करेगा। उसके लिए four four hundred million dollar already दे चुका है यूनाइटेड किंगडम। अब इंडिया के क्या एफर्ट हैं जी, इंडिया ने क्या क्या इसमें लिए हैं एफर्ट Quantum technology को बढ़ावा देने के लिए, प्रमोशन करने के लिए इंडिया ने लिए हैं जी। एक तो जी रिसर्चर हैं क्या है कि दो हज़ार अठारह में क्या है, एक इंडिया ने क्वेस्ट नाम का एक वो बनाई technology, quantum enabled science and technology, इसकी फुल फॉर्म है क्वेस्ट। ये स्टेप लिया जिससे क्या है Quantum technology को बढ़ावा देने के लिए, प्रमोट करने के लिए ये स्टेप लिया, मेजर्स लिया। लेकिन दो हज़ार बीस और इक्कीस के बजट में, मतलब लास्ट ईयर का जो बजट हुआ था उसमें आठ हज़ार करोड़ रुपए Quantum technology के लिए इंडिया ने प्रोवाइड किए और एक मिशन लॉन्च किया जिसका नाम था national mission on quantum technologies and applications, N M Q T A. ये मिशन लॉन्च किया जो क्या है Quantum computing पे काम करेगा, डेवलप करने के लिए टेक्नोलॉजी को। और इसका टारगेट ये है जी, जो मिशन है national mission on quantum technology and application, इसका काम ये है कि इंडिया को Quantum technology में वर्ल्ड्स में थर्ड बिगेस्ट नेशन बनाना है। मतलब यू एस और चाइना के बाद Quantum computing में थर्ड लेवल पे लेके आना है इंडिया को, ये टारगेट है। ये आपको थर्ड लेवल पे लेके आना है, ये याद रखना है और मिशन याद रखना है। एट थाउजेंड करोड़ इसके लिए राशि प्रदान की इंडिया ने। दूसरा इंडिया ने क्या किया जी, और ये ये तो किया ही, और Quantum technology है वो क्या क्या इंक्लूड करती है, Quantum technology करती है quantum computing, quantum communication, quantum optics, quantum information processing और quantum internet, quantum artificial intelligence. ये सारे Quantum technology के पार्ट हैं जी, ये आपको याद रखने हैं। ये एक स्टेटमेंट में देखे पूछा जा सकता है कि क्या क्या इसके पार्ट हैं Quantum technology के। अब वे अब मान लो इतने सारे चैलेंजेस हैं इंडिया के पास और वर्ल्ड वाइड, तो इसके वे फॉरवर्ड क्या हो सकते हैं। इंडिया मान लो करना चाहे Quantum technology पे, वे फॉरवर्ड वे फॉरवर्ड का मतलब है जी सॉल्यूशन क्या क्या हो सकते हैं। देखो जी, जो इंडिया ने ये national mission for quantum technology and application launch किया है वो क्या है, इस पर इन्वेस्टमेंट कर रहा है इंडिया। तो इसमें क्या है, यूनाइटेड स्टेट्स और यूरोप को जो सिमिलर प्रोग्राम चला रहे हैं तो उन इनको इन्वेस्टमेंट को और बढ़ावा दे। सेकंड क्या है जी, सेकंड क्या है कि जो फिजिसिस्ट हैं बोथ, जो एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंटलिस्ट हैं और थ्योरिस्ट हैं, मतलब सारे कंप्यूटर के साइंटिस्ट हैं, जो मटेरियल साइंटिस्ट हैं, इंजीनियर, सबको एक साथ लेके आए, उनका कोलोब्रेशन कराए, मतलब सबको एक साथ लेके आए एक प्लेटफॉर्म पे, और तब Quantum technology पे रिसर्च की जाए, इन्वेंशन की जाए। दूसरा क्या है, सारी कम्युनिटीज़ हैं जो साइंटिफिक कम्युनिटी और इंस्टीट्यूशन, सबका पार्टिसिपेशन हो और सब एक साथ आके प्रमोट करें Quantum technology को, तो गवर्नमेंट को ये करना चाहिए। दूसरा, प्राइवेट फंडिंग के लिए भी गवर्नमेंट को सर्च करना चाहिए कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं या फिलैंथ्रोपी हैं, जो भी अपनी मर्जी से Quantum technology के लिए फंड देना चाहे, पैसा देना चाहे प्रमोशन के लिए, तो सबको इन्वाइट करना चाहिए, इंडस्ट्रीज़ को एक साथ लेके आना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल क्या है, ये क्या है, एक unrestricted fund that can be used to attract and retain high quality manpower to build international network। मतलब इंटरनेशनल नेटवर्क बनाने के लिए जो भी फंड अभी रेस्ट्रिक्टेड किए हुए हैं उनको अट्रैक्ट करना चाहिए ताकि टेक्नोलॉजी को बढ़ाया जा सके। इसका मोस्ट एग्जांपल देख सकते हैं चाइना और सिंगापुर में जैसे किया, सारी कम्युनिटी को, इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ या फिर इंडस्ट्रीज़ या जो भी फिलैंथ्रोपी अपनी मर्जी से पैसा देना चाहे, फंड देना चाहे, तो सबको अट्रैक्ट किया सिंगापुर चाइना में और Quantum technology डेवलप कर रहे हैं। और चाइना ऑलरेडी क्वेस नाम का सैटेलाइट डेवलप कर चुका है जो Quantum technology पर बेस्ड है और क्वांटम कम्युनिकेशन के लिए यूज़ होता है। तो ये था ये Quantum computing में Quantum technology, Quantum supremacy, आप सब कुछ जान गए हो। अगले लेक्चर में हम मिलेंगे जी किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इंतज़ार।